हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Devotion Institute में। आज हम सातवां सेशन देखने वाले हैं grammar का और ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेशन है। इसमें हम देखेंगे कि कैसे वर्ब्स, कुछ वर्ब्स V1 ING और V3 जो होता है वो कब एडजेक्टिव बनता है, कैसे एडजेक्टिव बनता है, आप देखते ही पहचान पाओगे इस सेशन के बाद में। अगर आपने अभी तक पहले छह सेशंस को नहीं देखा है तो यहां कार्ड पर क्लिक करें, पहले उन्हें देखें फिर इसे देखें। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब भी कर लें। तो ये हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच देखे हैं, ये आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं हमारे। इसमें से ये जो दो है ये आज हमारे काम आने वाले हैं। देखो वर्ब्स की डेफिनेशन क्या थी, कोई भी एक्शन या फिर कोई भी स्टेट जब होती है, कोई क्रिया या अवस्था बताने वाले शब्दों को हम वर्ब्स कहते हैं। और एडजेक्टिव्स की डेफिनेशन हमने क्या देखी थी कि नाउन और प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव्स कहते हैं। पर हम जानना ये चाहते हैं, क्या ऐसा होता है कि वर्ब कभी-कभी एडजेक्टिव बन जाता है? और ऐसा होता है, पर ऐसा कब होता है और क्यों होता है, ये हम इस क्लास में सीखेंगे। देखो ये वर्ब्स का बेसिक फ्लो चार्ट है, ये हमने पहले भी सीखा है। देखो वर्ब्स जो होती हैं वो दो तरीके की होती हैं, कुछ हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं और कुछ मेन वर्ब्स होती हैं। ये जो मेन वर्ब्स होती हैं इसके अंदर तो देखो V1, V2, V3, V1 plus ING और 2 प्लस V1, ये पांच फॉर्म्स होती है मेन जो वर्ब्स होती हैं उनकी। तो जो हेल्पिंग वर्ब्स होती है उनमें प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं कुछ, और कुछ मोडाल्स होते हैं। मोडाल्स देखो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, can, could, may, might, will, would, shall, should, must, ये सारे मोडाल्स होते हैं। ये मोडाल्स क्या बोला था मैंने, आपको याद आ रहा होगा, हमेशा हेल्पिंग वर्ब होते हैं, हमेशा हेल्पिंग वर्ब होते हैं और इनके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है जब वो मेन वर्ब बनती है। जो भी जो प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स हैं, इन प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स में तीन परिवार हैं। कितने परिवार हैं जी? तीन परिवार हैं, टू बी परिवार, टू हैव परिवार और टू डू परिवार। टू बी परिवार के सदस्य कौन हैं? Is, am, are, was, were, be, being, been. ये आठ सदस्य टू बी परिवार के हैं। हैज, हैव, हैड, ये तीन सदस्य टू हैव परिवार के हैं। Do, does, did, ये तीन सदस्य डू परिवार के हैं। इन परिवारों की खास बात क्या है कि ये हेल्पिंग वर्ब होते हैं जब मेन वर्ब हो। जब मेन वर्ब हो तो ये हेल्पिंग वर्ब बन जाते हैं, और ये मेन वर्ब होते हैं जब कोई और मेन वर्ब ना हो।
जब मेन वर्ब होती है तो ये हेल्पिंग वर्ब होते हैं, जब मेन वर्ब नहीं होती तो ये खुद मेन वर्ब बन जाते हैं। हमने एग्जाम्पल्स भी लिए थे इसके कि आप देखो राम इज सिंगिंग वर्ड है तो राम इज सिंगिंग में ये जो इज है ये किसका काम करेगा? हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा। क्यों? क्योंकि सिंगिंग मेन वर्ब है यहां पर। लेकिन वहीं जब मैं बोलता हूं राम इज स्मार्ट, तो यहां पर स्मार्ट एक एडजेक्टिव है राम के लिए, इसलिए इज क्या करेगा? इज यहां पर मेन वर्ब का काम करेगा, ना कि हेल्पिंग वर्ब का। ये जितने भी वर्ड्स आपको दिख रहे हैं ये सबकी प्रॉपर्टी है, इज से समझ में आसानी से आता है, इसलिए मैंने आपको इज से समझाया। लेकिन ये तीनों परिवार के सदस्य हेल्पिंग वर्ब भी हो सकते हैं और मेन वर्ब भी हो सकते हैं। यस, आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। आगे अगर हम चलें तो वर्ब की फॉर्म्स कैसी होती हैं ये आपने पहले भी देखा हुआ है कि ये वर्ब की फॉर्म्स होती हैं। वर्ब की फॉर्म्स में V1 होता है, V2, V3, V1 ING और 2 प्लस V1। ये बस आपको जो लोग हिंदी मीडियम से हैं उनको दिक्कत ना आए इसके लिए ये एक दो टेबल्स मैंने छोटी-छोटी एकदम आसान सी बनाई है आपके लिए। किसी भी english की किताब के अंदर नॉर्मल गूगल करोगे बहुत सारे वर्ड्स मिल जाएंगे। कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं जो हमें नहीं पता होते हैं V1, V2, V3 के, वो कोई बात नहीं, नहीं तो बहुत ज्यादा सीखने की इसको जरूरत नहीं है, जैसे जैसे करते जाओगे आते जाएंगे। तो सिंग की फॉर्म्स क्या होती है? सिंग, सैंग, संग, ये आपको पता ही है। सिंगिंग V1 ING हो जाएगा और 2 प्लस V1। वैसे ईट, एट, ईटन होती है, ईटिंग और टू ईट। वैसे ही go, went, gone, going to go, come, came, come. ये देखो जरा, V1 और V3, कम की V1 और V3 दोनों सेम होती है, ऐसा पॉसिबल है। जनरली क्या होता है, V2 और V3 भी बहुतों की सेम होती है। कुछ भी पॉसिबल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कभी-कभी तीनों भी सेम होते हैं, जैसे यहां पर एग्जांपल लिखा नहीं है मैंने, पर आप पुट लोगे तो पुट, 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 पुट की V1, V2, V3 तीनों ही सेम होती है। कट लोगे, cut, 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 put, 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 cut, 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 तीनों ही सेम होती है। तो सेम भी हो सकती है, अलग भी हो सकती है। Write, wrote, written, take, take, took, taken, steal, stole, stolen, speak, spoke, spoken और सिट, सैट, सैट। यहां पर भी देखो V2 और V3 same आ रही है।
तो ये बेसिक्स है, ये आपको आना चाहिए और आता ही होगा, बस मैंने थोड़ा सा आपका क्लैरिटी आ जाए इसलिए यहाँ पर दिया था। अब आते हैं हमारे मेन मुद्दे पर आज के। मेन मुद्दा क्या है हमारा कि वर्ब्स होती हैं कुछ, कौन सी कौन सी स्पेसिफिकली V1 ING और V3 ये दोनों वर्ब्स किसका काम कर सकती हैं? एडजेक्टिव का काम कर सकती हैं। यार बात ही बड़ी अजीब सी है, आप बोल रहे हो कि वर्ब है और काम करती है एडजेक्टिव का। हाँ जी, ऐसे ही होता है। कब करती है, कैसे करती है, इसके पांच तरीके हैं। क्या हैं जी? पांच तरीके हैं जिनसे एडजेक्टिव बनती है ये वर्ब्स। तीन तरीके V1 ING के हैं और दो तरीके V3 के हैं। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जो भी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वो सब कुछ मैंने अपनी समझ से और एक्सपीरियंस से जुगाड़ लगा के बनाया है। आपको किसी भी grammar की किताब में ये नहीं मिलेगा, लेकिन ये 100% जगह काम करता है और अगर इस तरीके से आप समझोगे तो आपको आसानी से समझ में भी आएगा और आपके क्वेश्चन कभी गलत नहीं होंगे। अगेन मैं आपको याद करवा रहा हूं कि मैं यहां पर आपको english grammar पीएचडी करने के लिए नहीं पढ़ा रहा, मैं आपको english grammar पढ़ा रहा हूं ताकि आपका एग्जाम निकले। हमारे लिए सिर्फ एक चीज जरूरी है कि सिलेक्शन होना चाहिए, उसमें ये आपके बहुत काम आएगा। यस, तो शुरू करें अगर हम पहले दो तरीकों से, तो V3 जो होती है और V1 ING जो होती है, ये दोनों एडजेक्टिव कम बन, कब बनती है? तो पहले दो तरीके अगर हम देखें तो जो हो चुका है, ध्यान से सुने, जो हो चुका है उसके लिए V3 adjective बन जाएगा और जो हो रहा है उसके लिए V1 ING adjective बन जाएगा। दोबारा से, जो हो चुका है उसके लिए V3, जो हो रहा है V1 ING। अब जरा गौर फरमाओ क्या मतलब है मेरा इससे। बॉयल नाम का एक वर्ड है, बॉयल का मतलब होता है उबालना। क्या मतलब होता है जी? उबालना। उबालना एक वर्ब है ना, काम है उबालना। अब बॉयल की फॉर्म्स अगर हम देखेंगे तो बॉयल, बॉइल्ड, बॉइल्ड और बॉइलिंग, ये फॉर्म्स आएंगी। ये V1 है, ये V2 है, ये V3 है और ये V1 plus ING है। मैं बोल रहा हूं आपको कि इन दोनों को हमें एडजेक्टिव का काम करवाना है। तो बॉयल का मैंने एक तो बॉइलिंग बना दिया और एक बॉइल्ड बना दिया। ये जो बॉइल्ड है ये V3 है और ऊपर वाला V1 ING है, ये आपको दिख रहा होगा। ये एडजेक्टिव कैसे बनते हैं?
मैंने क्या बोला कि जो हो चुका है, चुका बोले तो कंप्लीट है, ये काम पूरा हो गया, उसके लिए we three बन के एडजेक्टिव बनेंगे। और जो हो रहा है, काम चल रहा है, उसके लिए we one I N G बन के एडजेक्टिव बनेंगे। आप सोचो, आप डॉक्टर के पास जाते हो, आपका गला खराब है, कोरोना नहीं हुआ है, वैसे ही गला खराब है, तो डॉक्टर क्या बोलेगा कि आपको उबला हुआ पानी पीना चाहिए अगर आपकी तबीयत खराब है। आपको ऐसा पानी पीना चाहिए जो उबल रहा है या जो उबल चुका है। कौन सा पानी पियोगे? अगर आप उबल रहा वाला पानी पियोगे तो एक ही बारी पियोगे, फिर तो खत्म ही हो जाएगा मामला, जरूरत ही नहीं पड़ेगी दोबारा पानी की। आप कौन सा पानी पियोगे? जो उबल चुका है। जो उबल गया, उबलने का काम खत्म हो गया, फिर पानी ठंडा हो गया थोड़ा, फिर उसे पियोगे। तो आपको जो हो चुका है ऐसा पानी पीना है। तो आप इन दोनों में से मुझे बताओ जरा कि आप बॉइलिंग वाटर पियोगे या बॉइल्ड वाटर पियोगे? ऑब्वियस सी बात है, आप कैसा पानी पियोगे? आप बॉइल्ड वाटर पियोगे। लेकिन आपको चाय बनानी है, चाय बनाते वक्त आपको बोला जाए कि बेटा उबालते हुए, उबलते हुए पानी में ना चाय पत्ती डाल देना। तो अब चाय पत्ती आप पहले पानी उबाल लोगे, उसको ठंडा कर लोगे, उसमें डालोगे? नहीं, जो गैस पर एकदम उबल रहा है पानी उसके अंदर आप चाय पत्ती डालोगे। तो कैसे पानी में डाला? जो उबल रहा है। जरा गौर फरमाओ, वाटर यहां पर सेम है, फर्क किसका आ रहा है? फर्क एडजेक्टिव का आ रहा है। एक में V one I N G adjective दे रहे हैं, एक में we three adjective दे रहे हैं। बॉइलिंग वाटर की हिंदी बनेगी ऐसा पानी जो उबल रहा है। We one I N G मतलब जो काम हो रहा है, और we three मतलब जो काम हो चुका है, कंप्लीट हो गया काम तो बॉइल्ड वाटर। तो पानी उबल रहा है बॉइलिंग वाटर, जो पानी उबल चुका है बॉइल्ड वाटर। एक और एग्जांपल लेते हैं, फ्राइड राइस। राइस नाउन है, फ्राइड होना राइस के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो फ्राइड एडजेक्टिव है। यहां पर हम फ्राइंग भी लिख सकते थे। क्या आपने कभी अपनी जिंदगी में फ्राइंग राइस खाए हैं? फ्राइंग अगर आप बोलोगे तो we one I N G हो जाएगा, we one I N G जो हो रहा है हो जाएगा। फ्राइंग राइस का मतलब हो जाएगा ऐसे चावल जो फ्राई हो रहे हैं। कैसे फ्राई होते होते बीच में एक एक करके खाओगे? नहीं, आप कैसे चावल खाते हो? फ्राई पूरे हो जाते हैं, खत्म हो जाता है फ्राई करने का काम, उसके बाद खाते हो। तो जो हो चुका है वैसे चावल खाते हो, इसीलिए आप हमेशा फ्राइड राइस खाते हो, कभी भी फ्राइंग राइस नहीं खाते। अगेन, कट वेजिटेबल्स। अब धोखा क्या होता है सर, ये कट कौन सी है? मैं बोलूँगा ये we three है। आप बोलोगे सर अभी तो आपने दो मिनट पहले बोला कि जी कट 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 सेम होती है, क्यों we three क्यों है, हम तो we one मानेंगे इसको। तुम्हारे मानने से नहीं होता ना, आप we three ही मानोगे। क्यों मानोगे? क्योंकि वेजिटेबल्स नाउन है, कट इसके लिए एडजेक्टिव है। जरा देखो क्या मैंने यहां पर कहीं पे लिखा है कि we one adjective हो सकती है, या मैंने ऐसे लिखा हो we to adjective हो सकती है? नहीं लिखा ना। कौन एडजेक्टिव हो सकता है? We three ही हो सकता है, we one we to हो ही नहीं सकते। तो अगर we one we to हो ही नहीं सकते तो इस कट को we three ही होना पड़ेगा, कोई और ऑप्शन नहीं है। बॉइल्ड में भी आप देखो we to भी तो बॉइल्ड ही था, फिर मैंने क्यों लिखा we three? क्योंकि we to हो ही नहीं सकता एडजेक्टिव, पॉसिबिलिटी नहीं है। जब we three he adjective होता है तो ये we three ही होगा, या तो we one I N G होगा या we three होगा, तीसरी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। तो कट वेजिटेबल्स, कट यहां पर अगर we three है, we three है तो मतलब क्या निकलेगा, जो हो चुका है। तो कट वेजिटेबल्स कौन सी होगी? ऐसी वेजिटेबल्स जो काटी जा चुकी हैं, कटी हुई सब्जियों को आप क्या बोलोगे? कट वेजिटेबल्स बोलोगे, ना कि जो कट रही हैं। यस, आगे देखो, रनिंग वाटर, वाटर क्या है? नाउन। रन मतलब दौड़ना, रनिंग का एक we one I N G लिखा हमने यहां। जो पानी बह रहा है, we one I N G, जो हो रहा है, जो पानी बह रहा है वो रनिंग वाटर होगा। रन वाटर कोई नहीं होता कि पानी बह चुका है, जो नहीं बह चुका नहीं, जो बह रहा है वो रनिंग वाटर। तो we one I N G जो हो रहा है और we three जो हो चुका है, ये बहुत इंपॉर्टेंट दो तरीके हैं जिससे we three और V one I N G as adjectives काम करती है। I really hope आपको ये समझ में आया होगा। आप चाहो तो ये थोड़ा सा नोट कर सकते हो, वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर लो और ये पूरा का पूरा अपने नोट्स में लिख लो। नहीं लिखोगे याद नहीं रहेगा, गारंटी है। आगे आते हैं तीसरा और चौथा तरीका। जो we three है उसका तीसरा तरीका और we one I N G वाला चौथा तरीका। We three हम एज एडजेक्टिव्स यूज करते हैं जिसके साथ काम होता है। क्या बोल रहा हूं जी? पहले अलग था, जो हो चुका है, जो हो रहा है, यहां पर अलग है। जिसके साथ काम होता है उसके लिए we three और जो काम करता है उसके लिए we one I N G. जो काम करता है we one I N G, जिसके साथ काम होता है we three. Example से समझेंगे। इंटरेस्ट नाम की एक वर्ब है, इंटरेस्ट का मतलब होता है रोमांच, रोचक लगना, इंटरेस्ट आना। आप समझते हो ना इंटरेस्ट वर्ब का क्या मतलब है? इंटरेस्ट का एक तो इंटरेस्टेड बनाया मैंने और एक इंटरेस्टिंग बनाया मैंने, ये तो V one I N G हो गई और ये वी थ्री हो गई। अब आप देखो, एक तो इंटरेस्ट लेगा और एक इंटरेस्ट देगा। अगर मैं बोलूं क्लास, क्लास इंटरेस्टिंग होगी या इंटरेस्टेड होगी? अगर क्लास जो मैं पढ़ा रहा हूं उसकी बात कर रहे हैं तो वो हमेशा इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि क्लास इंटरेस्ट कर रही है और आप इंटरेस्ट हो रहे हो, तो इसीलिए क्लास इंटरेस्टिंग है और आप इस क्लास के अंदर इंटरेस्टेड हो। जो करता है वो we one I N G है, जिसके साथ होता है वो वी थ्री है। इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स का मतलब क्या है? इन स्टूडेंट्स को इस क्लास में इंटरेस्ट आ रहा है, वो हो रहे हैं इंटरेस्ट, तो उनके साथ इंटरेस्ट का काम हो रहा है, इसलिए वी थ्री लगाया। लेकिन टॉपिक इंटरेस्ट हो सकता है क्या? नहीं, टॉपिक में आपको इंटरेस्ट आएगा, टॉपिक इंटरेस्ट करेगा और आप इंटरेस्ट होगे। तो टॉपिक इंटरेस्ट कर रहा है तो टॉपिक we one I N G है, क्योंकि वो काम करता है। इसको और आगे समझते हैं। क्लीनिंग लेडी, हो सकता है आपके घर में कोई इंसान आता हो, कोई लेडी आती हो जो आपके घर की सफाई करती हैं, तो वो लेडी सफाई करने का काम करती है, उनकी सफाई नहीं होती, वो सफाई का काम करती हैं, क्योंकि वो क्लीन करने का काम करती हैं, इसीलिए we one I N G लगेगा। आपने गलती से क्लीन्ड लेडी बोल दिया तो इसका मतलब उनकी सफाई हुई है, उन्होंने सफाई की नहीं है। आगे देखो, आपने बहुत जगह है ना, रोड पे चलते चलते हजारों इंस्टीट्यूट खुल गए हैं आज स्पोकन english के, पर कहीं पे भी स्पीकिंग english के इंस्टीट्यूट्स नहीं खुले। अगर आपको दिखे तो उसमें चले भी मत जाना, क्योंकि उनको english नहीं आती। इसका मतलब english लैंग्वेज नाउन है, स्पोकन we three है। क्या english बोलती है? नहीं, english बोलती नहीं, english को बोला जाता है। बोलने का काम english के साथ होता है, क्योंकि english के साथ बोलने का काम होता है, इसीलिए english के आगे स्पीक की थर्ड फॉर्म लगेगी। इसीलिए हमेशा स्पोकन english होता है, स्पीकिंग english नहीं होता। I hope आपको समझ में आ रहा है। लास्ट देखो, ये भी आपने बहुत सुना है, पेड गेस्ट नहीं सुना कभी?
हमेशा पेइंग गेस्ट क्यों सुना है? पेड भी तो हो सकता है। नहीं, पेइंग गेस्ट मतलब एक ऐसा गेस्ट जो V one I N G, V one I N G जो काम करता है, एक ऐसा गेस्ट जो पे करने का काम करता है, इसीलिए वो पेइंग गेस्ट होता है। अगर मैं बोलूं ये फ्री क्लासेस हैं और हो सकता है कोई आपको पेड क्लासेस दे रहा हो, पेड क्लासेस कौन सी हो जाएगी? वो पे करवाती हैं, क्लास पे कर नहीं रही आपको, आप क्लास को पे कर रहे हो, आप क्लास के लिए पे कर रहे हो, तो आप पे करने का काम करते हो और क्लास को पैसा जाता है, तो इसलिए वो पेड क्लासेस होती हैं। लेकिन यहां पर ये पेइंग गेस्ट है, क्यों? क्योंकि गेस्ट पे करने का काम करता है। तो जो काम करता है वो V one I N G, जिसके साथ काम होता है वो we three, जो हो रहा है वो V one I N G और जो हो चुका है वो we three. ये प्रैक्टिस से समझ में आएंगे my dear, सिर्फ सुनने से नहीं। लास्ट है we three वाला हमारा खत्म हो गया। We one I N G का एक पांचवा लास्ट तरीका क्या बच गया? जिसकी सहायता से काम होता है, जिसकी हेल्प से कोई काम होता है, उसको भी हम we one I N G बोलते हैं। जरा गौर फरमाएं, स्विमिंग कॉस्ट्यूम, स्विमिंग यहां पर एडजेक्टिव का काम कर रहा है। अब we one I N G के तो दो मतलब हो सकते हैं, एक तो वो काम हो रहा है और दूसरा वो काम करता है। क्या कॉस्ट्यूम स्विम कर रहा है? नहीं। क्या कॉस्ट्यूम स्विम करने का काम करता है? नहीं। ना तो कॉस्ट्यूम स्विम कर रहा है, ना ही कॉस्ट्यूम स्विम करने का काम करता है। कॉस्ट्यूम की सहायता से आप स्विमिंग करते हो, क्योंकि कॉस्ट्यूम की सहायता से आप स्विम करने का काम करते हो, तो जिसकी सहायता से काम होता है वो भी we one I N G है। तो स्विमिंग कॉस्ट्यूम में स्विमिंग एडजेक्टिव बनेगा। आगे देखो, स्मोकिंग रूम्स होते हैं आजकल एयरपोर्ट्स वगैरह पे आप जाओ तो रूम स्मोक कर रहा है, देखो जो हो रहा है, क्या स्मोक हो रहा है रूम? नहीं। क्या स्मोक कर रहा है रूम? नहीं। रूम की सहायता से लोग स्मोक करते हैं कि वहां पे जाके स्मोकिंग करके आ जाते हैं। प्लेइंग बॉल, क्या बॉल खेल रही है? नहीं। क्या बॉल खेलने का काम करती है? नहीं। बॉल की सहायता से आप खेलते हो। टाइंग रोप, क्या रस्सी बांध रही है? नहीं। क्या रस्सी बांधने का काम करती है? नहीं। रस्सी की सहायता से आप बांधते हो। तो ये we one I N G कौन से हैं? जिसकी सहायता से काम होता है। तो ये पांच तरीके हैं देखो।
पहला है V3 के लिए जो हो चुका है। V3 दो तरीके से एडजेक्टिव बनती है, जो हो चुका है और जिसके साथ काम होता है। और V1 ING तीन तरीके से बनती है, जो हो रहा है, जो काम करता है और जिसकी सहायता से काम होता है। ये पांच ही तरीके हैं जिससे V1 ING और V3 adjective बन सकते हैं। ये सिर्फ सुनने मात्र से बात नहीं बनेगी, आप इनको नोट करो और थोड़ा सा देखो। और अब ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, आप ये चार क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो। ये क्वेश्चंस अगर आपने सॉल्व कर दिए इसका मतलब आपको समझ में आ गया है, अगर आप नहीं कर पाते हैं इसका मतलब आपको समझ में नहीं आया है। आपको ये बताना है कि डैश में ब्रैकेट में जो कुछ लिखा हुआ है उसमें से क्या आएगा। तीन तीन ऑप्शंस दिए हैं आपको, इन तीनों में से क्या क्या आएगा, क्या आएगा सही वो आपको बताना है। I hope आपने कर लिए होंगे। अगर आपने नहीं किया है, आप थोड़ा सा धीरे चल रहे हो तो क्लास को पॉज कर लीजिए, पहले इसको सॉल्व कर लीजिए और फिर हम कंटिन्यू कर लेते हैं, मैं आपको बताता हूँ। यस, पहला देखो जी, she has a dash smile. Smile की बात हो रही है। पहली बात स्माइल के लिए एडजेक्टिव आएगा, प्लीज तो आ ही नहीं सकता। क्यों नहीं आ सकता? प्लीज का मतलब एक तो यहाँ प्लीज वाला प्लीज ये काम कर दो वाला नहीं है, यहाँ पे प्लीज का मतलब खुश करना है। तो खुश करना होगा चाहे, पर V1 तो कभी एडजेक्टिव हो ही नहीं सकता। या तो V1 ING होगा या फिर V3 होगा, इन दो के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। स्माइल खुश करेगी या स्माइल खुश होएगी? स्माइल खुश हो सकती है? नहीं। तो स्माइल खुश करती है, क्योंकि स्माइल खुश करती है जो काम करता है वो V1 ING। जरा देखें, जो काम करता है वो V1 ING। क्या आएगा? प्लीजिंग स्माइल आएगा, ये इसका सही उत्तर है। दूसरा देखो, I am dash to meet Sachin Tendulkar. तो मैं क्या हूं? I am के बाद यहां पे मेरे को एक एडजेक्टिव चाहिए आई के लिए। एक्साइट हो सकता हूं क्या मैं? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? V1 adjective नहीं हो सकती।
Exciting V one plus I N G या फिर एक्साइटेड we three, इन दोनों में से कुछ आएगा। एक्साइट का मतलब उत्साह, उत्साह एक्साइट का मतलब हो सकता है। तो सचिन तेंदुलकर से मिलने के लिए मैं एक्साइट करूंगा, किसको कर रहा हूं मैं एक्साइट? मैं करूंगा थोड़ी, मैं एक्साइट होऊंगा। तो एक्साइट का काम मेरे साथ होता है, ना कि मैं करता हूं। जिसके साथ काम होता है we three लगता है। क्या आएगा? I am excited to meet Sachin Tendulkar. तीसरा देखो, his behaviour is very, behaviour कैसा होगा? अनॉय का मतलब होता है परेशान करना। अनॉय आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। We one adjective नहीं बन सकता, we three या फिर we one I N G. अब बिहेवियर परेशान करेगा या बिहेवियर परेशान होएगा? सोच के बताओ। बिहेवियर परेशान हो कैसे सकता है? बिहेवियर की वजह से तो आप परेशान होगे, लेकिन उसका बिहेवियर आपको परेशान करेगा। जो काम करता है we one I N G, तो क्या आ जाएगा? अनोइंग आ जाएगा। ऊपर वाले में एक्साइटेड था, इसमें अनोइंग आ जाएगा। चौथा देखें, I am dash to know that he has passed. वो पास हो गया ये जान के मैं सरप्राइज तो हो ही नहीं सकता। बहुत सारे बच्चे सरप्राइज लिखेंगे इसमें, क्योंकि आदत ही पड़ी हुई I am surprise. नहीं हो सकते आप सरप्राइज, क्यों? क्योंकि we one है। लेकिन we one I N G और we three, इनमें से देखो, तुम सरप्राइज करोगे कि वो पास हो गया, या कि तुम सरप्राइज होगे कि अच्छा वो पास हो गया। तुम सरप्राइज करोगे नहीं, तुम सरप्राइज होगे, क्योंकि तुम सरप्राइज होगे जिसके साथ काम होता है वो ईडी लगेगा, we three लगेगा, ना कि we one I N G. चार सवाल और करते हैं, कोशिश करें इनको सॉल्व करने की। ऑप्शंस में आपके पास we three भी है और we one I N G भी है। थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे तो एकदम पक्का हो जाएगा। I hope आपने अभी तक कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो आप वीडियो को पॉज कर लें और उसके बाद कंटिन्यू कर सकते हैं। पहला देखो, this is a dash question, confused या कंफ्यूजिंग? कंफ्यूज्ड we three है, कंफ्यूजिंग we one I N G है। क्वेश्चन कंफ्यूज करेगा या क्वेश्चन कंफ्यूज होएगा? बताओ भाई।
क्वेश्चन कंफ्यूज करता है, क्वेश्चन से तुम कंफ्यूज होते हो, क्योंकि क्वेश्चन कंफ्यूज करेगा इसलिए क्या आ जाएगा? कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आएगा। She gave a dash performance. Performance, thrill मतलब रोमांच, एकदम जगा देने वाला। थ्रिल आ सकता है क्या? नहीं, we one कभी भी एडजेक्टिव नहीं हो सकता। Thrilled V three, thrilling V one I N G. Performance ने थ्रिल किया या परफॉर्मेंस थ्रिल हुई? परफॉर्मेंस तुम्हें रोमांच करेगी और तुम परफॉर्मेंस में रोमांच होगे। परफॉर्मेंस थ्रिल करेगी और तुम्हें थ्रिल होगा। तो इसीलिए थ्रिल्ड लगाओगे तो परफॉर्मेंस थ्रिल हो जाएगी, गलत हो जाएगा, थ्रिलिंग परफॉर्मेंस आएगा। देखो एक्चुअल में हिंदी अगर मैं बात करूं तो रोमांचक और रोमांचित ये दो अलग-अलग वर्ड्स हैं। रोमांचक थ्रिलिंग होता है जो रोमांच करता है, रोमांचक परफॉर्मेंस रोमांचक होती है, या फिर मूवी रोमांचक होती है, या कोई प-, अ, कुछ भी शो रोमांचक होता है, और रोमांचित हम होते हैं उसको देखकर। तो I was thrilled to after seeing the performance कि ओ तेरी क्या परफॉर्मेंस थी, तो हम थ्रिल्ड हो सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस थ्रिलिंग होगी। We completed a highly dash journey. Journey मतलब यात्रा, सेटिस्फाई मतलब, सेटिस्फाई का मतलब आप समझते हैं संतोष। तो जर्नी सेटिस्फाई करेगी या जर्नी सेटिस्फाई होएगी? आप सेटिस्फाई हो सकते हो कि वाह कितनी बढ़िया जर्नी थी, पर जर्नी सेटिस्फाई कैसे हो सकती है? जर्नी सेटिस्फाई करेगी, आप सेटिस्फाई हो गए क्योंकि जर्नी करेगी जो काम करता है वो वी वन I N G. चौथा देखो, it is a dash news. Worry मतलब चिंता, वरी आ सकता है क्या? नहीं, V one I N G adjective नहीं होता। Worrying V one I N G, sorry V one adjective नहीं होता, गलत बोल दिया मैंने। या we three. News चिंतित करेगी या न्यूज चिंतित होएगी? न्यूज को चिंता होगी, हाँ ये क्या हो गया, नहीं, न्यूज की वजह से आपको चिंता होती है। न्यूज चिंता देती है, आप चिंता लेते हो। न्यूज चिंतित करती है, आप चिंतित होते हो। इसीलिए वरीइंग न्यूज होता है, कभी भी वरीड न्यूज नहीं होता। तो I really hope आपको ये समझ में आ रहा है। अगली क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होगी, उसमें हम एडजेक्टिव्स के साथ-साथ ये देखेंगे कि वर्ब्स नाउन कैसे बन सकते हैं। इसको भी और क्वेश्चन से समझेंगे। आप जरूर से रेगुलरली ये क्लासेस देखिए। इसी चैनल पे आपको वोकैबुलरी की क्लासेस भी मिल रही है और महेंद्र सर जो 20 साल से bank SSC को पढ़ा रहे हैं, वो आपको मैथ्स और रीजनिंग भी पढ़ा रहे हैं। आप इस सारे वीडियोस को देखोगे, आपका सिलेक्शन 100% पक्का हो जाएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। रेगुलर अपडेट्स अगर आप पाना चाहते हैं तो हमारे telegram group से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you, take care.